AnkitPatel, सूरत। इनका सवाल है कि भारतीय परंपरा में, भारतीय कल्चर में, संस्कृति में सादगी भरे जीवन को बहुत महत्व दिया जाता है, आध्यात्मिक जीवन में भी बहुत महत्व दिया जाता है। क्या इसीलिए गांधी जी ने अपने जीवन में सादगी भरे जीवन को महत्व दिया? और आज के ज़माने में, आज के आधुनिक जीवन में सादगी भरा जीवन जीना ज़्यादा अच्छा है या फिर एक समृद्ध विलासी जीवन जीना ज़्यादा अच्छा है? आपने जो सवाल पूछा उसको बहुत गहराई से हमें देखना पड़ेगा। हिंद स्वराज में महात्मा गांधी ने इसका बहुत अच्छे ढंग से स्पष्टीकरण दिया है। उन्होंने पाश्चिमात्य कल्चर में और भारतीय कल्चर में क्या फ़र्क है बहुत अच्छे ढंग से हमारे सामने रखा। उन्होंने कहा कि भारतीय कल्चर, जिसे फिलोसॉफी में सही माने में ईस्टर्न कल्चर ऐसा कहा जाता है, ये ऐहिक जीवन को कम महत्व देती है और इंसान के आंतरिक जीवन को बहुत ज़्यादा महत्व देती है, उसके आध्यात्मिक विकास को बहुत ज़्यादा महत्व देती है। जबकि जिसे वेस्टर्न कल्चर कहा जाता है, पाश्चिमात्य संस्कृति, उसमें ऐहिक जीवन को बहुत महत्व दिया जाता है, ऐहिक जीवन ही सर्वोपरि माना जाता है और आंतरिक जीवन को इतना महत्व नहीं दिया जाता है। ये भेद फिलोसॉफी में भी माना जाता है। पौर्वात पौर्वात्य संस्कृति और पाश्चिमात्य संस्कृति ये भेद तो किया जाता है। और ये जो बात जो कही हिंद स्वराज इस किताब में महात्मा गांधी जी ने, वही बात फिलोसॉफी में कही जाती है। इसका ठीक ढंग से मतलब क्या है ये भी हमने समझ लेना चाहिए। ऐहिक जीवन को महत्व नहीं देना, ये विशेषता रही है पौर्वात्य कल्चर की, यानी जिसे हम इंडियन कल्चर भी कह सकते हैं, भारतीय संस्कृति कह सकते हैं। इसका मतलब ऐसा है कि हमारी जो भोग लालसा है, शरीर के भोग की तृप्ति है, उसको कोई मर्यादा नहीं होती है।
इसलिए उसको कम महत्व देना चाहिए। और जो हमारी आंतरिक चीजें हैं, अब उसको आत्मा वगैरह पुराने शब्दों का उपयोग किया जाता है, तो यहां मैं उसको आधुनिक शब्दों में व्यक्त करना चाहूंगा। यानी इंसान ने बेहतर बनना चाहिए, अच्छे सद्गुण अपने जीवन में अपनाने चाहिए, उसने सत्य प्रेमी होना चाहिए। इंसान का विकास यानी उसके अच्छे इंसान होने का विकास, इसको ज़्यादा महत्व देना चाहिए। वो अपने जीवन में किस ढंग के मॉरल वैल्यूज अमल में लाता है, इसको ज़्यादा महत्व देना चाहिए। सादगी भरे कपड़े पहनने चाहिए, कपड़े पर से किसी व्यक्ति की पहचान नहीं होनी चाहिए, फालतू का आडंबर नहीं करना चाहिए, लेकिन अंदर से मन से समृद्ध होना चाहिए। ये भारतीय परंपरा की विशेषता रही है और ये भारतीय अध्यात्म की भी विशेषता रही है। पाश्चिमात्य संस्कृति में पहले से ही शारीरिक समृद्धि को ज़्यादा महत्व दिया गया है। वहां पोशाक को बहुत महत्व दिया गया है। आप कपड़े पहनते हो, यानी पूरे यूरोप से ही पाश्चिमात्य कल्चर हम जब कहते हैं तो यूरोप से संबंधित कल्चर हमारे सामने आती है। उस कल्चर में कई सैकड़ों सालों से कपड़ों का बहुत महत्व रहा है। कपड़ों के आधार पर इंसान की प्रतिष्ठा समझी जाती है। इस पार्टी में अगर आपको जाना है तो इस ढंग के कपड़े पहनना है, ये वो कल्चर का हिस्सा बन गया। धीरे धीरे जैसे औद्योगिक क्रांति हुई, उसके बाद में जो हमारी भोग लालसाएं हैं, यानी शरीर की भोग लालसाएं हैं, उसको महत्व दिया गया, उसके सेटिस्फैक्शन को ज़्यादा महत्व दिया गया, जबकि आंतरिक विकास को कम महत्व दिया गया, ऐसा माना जाता है। ये बात सौ प्रतिशत सही नहीं है। यानी पाश्चिमात्य कल्चर में जो लोग हुए उन लोगों ने कभी आंतरिक विकास के बारे में सोचा नहीं, आंतरिक प्रोग्रेस के बारे में सोचा नहीं, जिसको आत्मा की प्रोग्रेस कहते हैं उस बारे में सोचा नहीं। ये बात सच्ची नहीं है। उन्होंने भी इस ढंग से सोचा है, लेकिन शारीरिक भोग को भी बहुत ज़्यादा महत्व दिया है, ये फैक्ट है। अब दोनों कल्चर्स में कुछ अच्छाइयां हैं, कुछ कमियां हैं। भारतीय परंपरा में, भारतीय कल्चर में ये सादगी भरे जीवन को महत्व दिया गया, शारीरिक भोग को कम महत्व देना चाहिए ऐसा माना गया, क्योंकि उसको कोई अंत नहीं होता है।
और आंतरिक विकास को महत्व दिया गया। ये बात तो बहुत सुंदर है, बहुत अच्छी है और इसीलिए शायद भारत ये देश पाँच हजार सालों तक टिक पाया और बहुत अच्छे ढंग से एक समृद्ध जीवन जी पाया। यानी कम से कम अंग्रेज इस देश में आकर उन्होंने यहाँ की पूरी ग्रामीण अर्थव्यवस्था को तहस नहस नहीं किया, तब तक तो भी ठीक ढंग से वो जी पाए। लेकिन गुलामी में भी रहे, कोई भी आता रहा उनको लूट कर ले जाता रहा। सोने की चिड़िया भारत था, क्योंकि धीरे धीरे आंतरिक चीजों को महत्व देने के कारण आज के ऐहिक जीवन को, हमारे आज के वास्तविक जीवन को कम महत्व देने का एक नया प्रघात बोलिए, सिस्टम बोलिए, या फिर उस ढंग का विचार बोलिए, लोगों को उस विचार ने जकड़ लिया। उसके साथ में फिर हमारी जो मान्यताएं थी, कर्ता करविता भगवान ही होता है, हम तो केवल निमित्त मात्र है। ये जो है जिसको हम कहते हैं हमारे नसीब की कल्पना, इसके भी काफी परिणाम हुए होंगे। इसलिए धीरे धीरे हम पर कोई भी आता गया, आक्रमण करता गया, लूट कर जाता गया और हम करीबन 1200-1300 साल गुलाम रहे। ये भी उसके पीछे का कारण रहा है। जबकि पाश्चिमात्य देश इन्हीं दोनों में बहुत बढ़ते गए, पूरे दुनिया पर उन्होंने साम्राज्य किया। अब पूरे दुनिया पर उन्होंने साम्राज्य किया, इसकी कोई तारीफ करने की आवश्यकता नहीं है या फिर उसका समर्थन करने की भी आवश्यकता नहीं है, लेकिन फैक्ट्स तो है सामने। अब रहा सवाल, ये दोनों अलग-अलग जो कल्चर्स है उनकी तुलना हम छोड़ दे, जो अच्छी बात है उसको स्वीकारें। तो बेसिक जो हमारे कल्चर में है, भारतीय कल्चर में है कि हमारे शरीर सुखों को कम महत्व दे। इसका मतलब शरीर की आवश्यकताएं पूरी ना करे ऐसा नहीं होता है, भूखे रह जाए ऐसा नहीं होता है। हमारा आम जीवन समृद्ध होना चाहिए, खाना पीना ठीक ठाक होना चाहिए, आवश्यक कपड़े हमने पहनने चाहिए, लेकिन इन चीजों का आडंबर नहीं करना चाहिए। सादे कपड़े पहने, प्रतिष्ठित व्यक्ति भी सादे कपड़े पहने, कपड़ों के आधार पर किसी की पहचान नहीं होनी चाहिए।
केवल हमारे शरीर की वासना और भोग लालसा पूरी करने के लिए हम कोशिश करते रहे, ऐसा नहीं होना चाहिए। आंतरिक चीज़ों को हमने महत्व देना चाहिए। जैसा मैंने कहा कि इंसानियत को महत्व देना चाहिए, हमारे व्यक्तित्व विकास को महत्व देना चाहिए, गुणों को महत्व देना चाहिए, हमारा नॉलेज बढ़ाने को महत्व देना चाहिए। ये जो आध्यात्मिक प्रगति की बात करते थे उसको मैं थोड़ा टर्न करना चाहूँगा कि उसको पर्सनैलिटी की प्रगति के इसमें मोड़ना चाहूँगा, क्योंकि ये आध्यात्मिक प्रगति का आगे का मतलब फिर अपना मोक्ष प्राप्त करना, और मोक्ष प्राप्ति को इतना महत्व दो कि आज के ऐहिक जीवन की तरफ बिल्कुल ध्यान ना दो, ये गांधी जी ने नहीं किया। उन्होंने ऐहिक जीवन को जितना आवश्यक है उतना डेफिनेटली महत्व दिया। वो कपड़े कम पहनते थे इसलिए नहीं कि वो कपड़े अफोर्ड नहीं कर सकते थे। उनको लगता था कि जिस देश में साठ प्रतिशत के ऊपर लोगों के शरीर पर कपड़ा नहीं होता है, ऐसे देश का मैं प्रतिनिधि हूँ, मैं उनके साथ अपने आप को जोड़ लेना चाहता हूँ, इसलिए मैं फिर एक ही कपड़ा पहनूंगा। इसलिए धोती पहनते थे, कई बार ऊपर का कुछ पहनते नहीं थे। ये उन्होंने अपनाया था। अब भारत के ज़्यादातर लोग केवल एक धोती पर रहते हैं, कम कपड़ों में रहते हैं। ये सादगी भरे जीवन का हिस्सा नहीं था, ये गरीबी का हिस्सा था, ये भी वो मानते थे। इसलिए उन्होंने दूसरों को कम कपड़े पहनो ऐसा कभी कहा भी नहीं था। गांधी जी के साथ में जो बाकी लोग थे वो अच्छे कपड़े पहनते थे। अब पंडित जवाहरलाल नेहरू तो अलग ही कपड़े पहनते थे, उनको भी कभी उन्होंने विरोध नहीं किया। लेकिन काफ़ी लोग गांधी जी की तरफ देखकर सादे कपड़े पहनना, सादगी भरा जीवन जीना, इसको महत्व देते थे। वैसे देखा जाए तो पंडित जवाहरलाल नेहरू जिस वातावरण से आए थे, जिस फैमिली से आए थे, वो फैमिली जिस ढंग से जीते आई थी, उस तुलना में तो वो अपने जीवन में बहुत सादगी भरा जीवन जी रहे थे, ये हम देखेंगे। लेकिन एक हमारा ऐहिक जीवन जो है वो भी समृद्ध होना चाहिए, आडंबरपूर्ण नहीं होना चाहिए, लेकिन समृद्ध होना चाहिए। विलासी नहीं होना चाहिए, लेकिन समृद्ध होना चाहिए। हमें आवश्यक है उतने कपड़े पहनना, उसका एक हिस्सा है। कपड़ों का आप आडंबर नहीं तैयार करें। खाने की चीज़ों में भी जो आवश्यक है शरीर के लिए वो चीज़ें हमें उपलब्ध हो, उसको उतना महत्व दे। बाकी सब चीज़ों को हमारे जीवन में इसको महत्व दे, लेकिन उसमें विलासिता ना हो।
ये सही मायने में भारतीय संस्कृति के सादगी का अर्थ होता है और ये मानवीय जीवन में बहुत ही महत्व की चीज है। ये भारतीय कल्चर की देन है। महात्मा गांधी उसका हिस्सा थे। महात्मा गांधी सही मायने में भारतीय संस्कृति को रिप्रेजेंट करते थे। वो सही मायने में हिंदू थे। अगर हिंदू इस शब्द को हिंदू कल्चर कर कर डिफाइन करना है तो महात्मा गांधी उसको रिप्रेजेंट करते थे। तो ये सादगी भरा जीवन बहुत महत्व का है, लेकिन ये सादगी भरा जीवन ऐहिक दृष्टि से भी समृद्ध होना चाहिए। जैसे कि हर चीज का त्याग करो, सेक्स का भी त्याग करो, ये कोई बहुत अच्छी बात नहीं है। इससे कोई आंतरिक विकास होता है ऐसी कोई बात नहीं है। जैसे पेट भर खाना इंसान के लिए आवश्यक है, सादगी भरा खाना चाहिए, लेकिन उसमें सभी आवश्यकताएं पूरी हो इस ढंग का खाना चाहिए। ये जैसा इंसान के लिए आवश्यक है उसी ढंग से सादगी भरा सेक्स भी उसके जीवन का हिस्सा होना चाहिए। उसको विलासिता से दूर कर दो। और वैसे भारतीय कल्चर में काम को महत्व तो दिया ही गया है। भारतीय कल्चर में दोनों चीजें हैं, एक तरफ ब्रह्मचर्य को महत्व है और दूसरी तरफ काम को यानी सेक्स को महत्व दिया गया। ये दोनों चीजें भारतीय कल्चर में हैं और दोनों भारतीय कल्चर का हिस्सा है। तो हमें ये देखना होगा आज के ज़माने में कि हम विलासिता को महत्व ना दें, क्योंकि हमारे जीवन में जो भी आवश्यकताएं होती है या फिर हमारे जीवन में जो भी हमारी वासनाएं होती है उसको कोई अंत नहीं होता है। लेकिन जो नेचुरल आवश्यकताएं होती है वो भी पूरी होनी चाहिए, उसके बारे में तृप्ति मिलनी चाहिए, इस ढंग का हमारा जीवन होना चाहिए। सीधी सी बात है कि आपके पास व्हीकल चाहिए आपको, आज के ज़माने में सुविधा के लिए वो आवश्यक है। अब बीएमडब्ल्यू क्यों चाहिए भाई? सादी मारुति कार से भी आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो सकता है ना। तो ये बीएमडब्ल्यू रहेगी तो मैं प्रतिष्ठित, ये जो मान्यता है ये मान्यता भारतीय कल्चर में बैठने वाली मान्यता नहीं है। इसको विलासिता पूर्व जीवन कहेंगे। और आज के जमाने में अगर मुझे सहूलियत से काम करने हैं, अपने समय को बचाना है, तो एक कार व्हीकल मेरे पास होनी चाहिए क्योंकि मेरा काम उस ढंग का है। तो इस ढंग का भेद हमें करना पड़ेगा। आज के ज़माने में मैं पैदल चलकर ही हर काम करूंगा, ऐसा अगर कोई बोलेगा तो फिर अपना समय वो बहुत बर्बाद करेगा।
इसको हम समृद्ध जीवन नहीं कह पाएंगे। तो ये फर्क करना हमको सीखना पड़ेगा। गांधी जी ने उस जमाने में ये फर्क बहुत अच्छे ढंग से किया था, लेकिन उन्हें पूरे देश के गरीबी को भी रिप्रेजेंट करना था। हम पर शायद वो जिम्मेदारी नहीं है, इसलिए हम समृद्ध जीवन जिए, विलासितापूर्व जीवन ना जिए, लेकिन हमारी जीवन की सभी आवश्यकताएं बहुत अच्छे ढंग से पूरी हो ये हम देखें, सादगीपूर्ण तरीके से पूर्ण हो हम देखें। ये एक संतुलन हमको स्वीकारना पड़ेगा हमारे जीवन में, और इसी को सही मायने में कहेंगे कि ये पौर्वात्य संस्कृति है, यानी भारतीय कल्चर है, ईस्टर्न कल्चर है।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो उसे ज़रूर लाइक करें। लोगों में ये अवेयरनेस फैलाने में हमारी मदद करें। वीडियो को ज़रूर शेयर भी करें। तो हमारे YouTube channel Shyam Manav को विजिट करें। ऐसे सारे वीडियोस का आनंद लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। उसके लिए सब्सक्राइब बटन दबाएं। नए वीडियोस का नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं।